नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Mayank Shekhar, selected in Food Corporation of India batch 2020 और आप सभी दोस्तों का तहे दिल से हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने ही चैनल selection mentor पर, जहां हम आपके साथ पर डे Vocabulary ka panchnama ला रहे हैं। और आज हमारा तीसरा क्लास है जहां पे पर डे आप सभी के साथ हम पांच Vocabulary वर्ड्स का डिस्कशन हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में किया करते हैं। आप हमारे साथ टेलीग्राम पर भी जुड़ सकते हो, ये उस चैनल का लिंक है जहां पर हर एक एग्ज़ाम से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन हो, कोई भी अपडेट हो, आपको मिलता रहेगा। आप चाहो तो आप हमारे mentor ankur sharma सर के साथ कांटेक्ट कर सकते हो, या फिर आप हमारे Virad Dubey सर जो भी जो खुद हमारे mentor हैं उनसे भी आप कांटेक्ट कर सकते हो। तो चलिए आज की पहले वर्ड की तरफ चलते हैं, that is appalled. आज का जो हमारा पहला वर्ड है that is appalled, A P P A L L E D, appalled. इसका हिंदी में अर्थ होता है चकित, या फिर आप इसको स्तंभित भी कह सकते हो, ठीक है, स्तंभित, ओके। आप इसको स्तंभित भी कह सकते हो या चकित भी कह सकते हो, बात एक ही है। आप इसके सिनोनिम्स को भी लिख सकते हो। The first one is alarmed, second one is frightened, third one is astounded, fourth one is daunted, fifth one is dismayed and the last one is horrified. आप इसके एंटोनिम्स को भी लिख सकते हो। The first one is delighted, second one is fearless, third one is unafraid and the last one is unsurprised. आइए दोस्तों हम इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं। विराट कोहली, ये जो हमारे विराट कोहली है, Virat Kohli is appalled by killing of pregnant elephant in Kerala. जैसा कि न्यूज़ में आप सभी लोग सुन रहे सुन रहे होंगे कि केरल में गर्भवती हाथी की हत्या से विराट कोहली चकित हैं यानी स्तंभित हैं। I hope दोस्तों ये वर्ड आपको क्लियर हो गया होगा। बढ़ते हैं हमारे दूसरे वर्ड की तरफ, that is webinar. ठीक है, जो हमारा दूसरा वर्ड है that is webinar. इसका मतलब ही होता है कि इंटरनेट के माध्यम से सेमिनार का होना। देखिए ये एक फिगर है जिसमें इंटरनेट के जरिए हर एक तरह के कॉन्फ्रेंस, मीटिंग, सेमिनार सब कुछ हो रहे हैं। आप इसके सिनोनिम्स को भी लिख सकते हो। The first one is seminar, second one is conference, third one is convention, fourth one is forum, next one is meeting. आप इसके एंटोनिम्स को भी ले सकते हो। The first one is avoid, second one is disperse and the last one is separate. आइए दोस्तों हम इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं। जैसा कि हमने कहा, Anand Mahindra had denounced webinar in a tweet a few days ago. इसका हिंदी में अर्थ हुआ कि आनंद महिंद्रा ने कुछ दिनों पहले एक ट्वीट में इंटरनेट के माध्यम से सेमिनार के होने की निंदा की थी। I hope दोस्तों ये वर्ड आपको क्लियर हो गया होगा। बढ़ते हैं तीसरे वर्ड की तरफ, that is prudently. Prudently का हिंदी में मतलब होता है बुद्धिमानी से। देखिए ये एक आदमी है जो अपने बुद्धि का इस्तेमाल करके अपनी मनी की सेविंग्स कर रहा है, तो इसी को कहते हैं प्रूडेंटली यानी बुद्धिमानी से।
आप इसके सिनोनिम्स को भी लिख सकते हो। The first one is carefully, second one is cautiously, third one is alertly, fourth one is logically and the last one is rationally. आप इसके एंटोनिम्स को भी लिख सकते हो and these are first imprudently, second one is incautiously, third one is foolishly and the last one is rashly. आइए दोस्तों हम इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं। जैसा कि हमने कहा, the finance ministry said that there is a need of use resources prudently in the wake of the COVID nineteen crisis. इसका कहने का हिंदी में अर्थ हुआ कि वित्त मंत्रालय ने कहा कि कोविड नाइन्टीन संकट के मद्देनज़र बुद्धिमानों से संसाधनों का उपयोग करने की आवश्यकता है। I hope दोस्तों ये वर्ड आपको क्लियर हो गया होगा। बढ़ते हैं हमारे चौथे वर्ड की तरफ, जो कि है हमारा प्लेजरिज्म। I repeat, plagiarism. इसका हिंदी में अर्थ होता है साहित्यिक चोरी। देखिए ये ओरिजिनल हमारा कोई डॉक्यूमेंट्री है या कोई भी डॉक्यूमेंट है, उससे कॉपी करके एक डुप्लीकेट डॉक्यूमेंट बनाया गया, तो इसी को कहते हैं साहित्यिक चोरी, यानी कोई स्टोरी चुरा करके डुप्लीकेट स्टोरी बना देना। आप इसके सिनोनिम्स को भी लिख सकते हो। The first one is copying, second one is cribbing, third one is piracy, जो कि इंटरनेट में आपने पढ़ा भी होगा, fourth one is theft and the last one is infringement. आप इसके एंटोनिम्स को भी लिख सकते हो। The first one is original and the last one is return. आइए दोस्तों हम इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं। जैसा कि हमने कहा, Ayushmann Khurrana and Amitabh Bachchan's Gulabo Sitabo has been accused of plagiarism. इसका हिंदी में अर्थ हुआ कि आयुष्मान खुराना और अमिताभ बच्चन की गुलाबो सिताबो, जो कि एक फिल्म आई थी, तो गुलाबो सिताबो पर साहित्यिक चोरी का आरोप लगाया गया। मतलब कहा गया कि ये जो फिल्म बनी है ये किसी स्टोरी को चुरा करके बनी है। I hope दोस्तों ये वर्ड अभी आपको क्लियर हो गया होगा। आइए बढ़ते हैं हमारे लास्ट वर्ड की तरफ, that is desecrate. Desecrate, D E S E C R A T E, desecrate. इसका हिंदी में अर्थ होता है अपमान करना। आप इसके सिनोनिम्स को भी लिख सकते हो and these are first defile, second one is profane, third one is violate, fourth one is dishonour and the last one is pervert. आप इसके एंटोनिम्स को भी लिख सकते हो and these are first honour, second one is protect, third one is purify and the last one is build. आइए दोस्तों हम इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं। जैसा कि हमने लिखा है यहाँ पर, Mahatma Gandhi's statue outside the Indian embassy in Washington DC has been reportedly desecrated during ongoing in the US. इसका हिंदी में अर्थ हुआ कि वाशिंगटन डीसी में भारतीय दूतावास के बाहर महात्मा गांधी की प्रतिमा का अमेरिका में जारी विरोध प्रदर्शन के दौरान कथित रूप से अपमान किया गया। I hope दोस्तों आपको पांचों वर्ड क्लियर हो गए होंगे।
So thank you so much for watching this video. आप प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें, जो मन है वो आप कमेंट करें एंड अपना फीडबैक दें। And please try to support our channel Selection Mentor. Thank you so much for being here. Bye.